हेलो फ्रेंड्स वेलगम अगेन स्वागत है आप सभी का अपना टॉपिक चल रहा था सम्वेधानिक विकास इसी टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए आज हम पढ़ने वालें 1909 वी का भारत परिशद अधनियम और 1919 का भारत परिशद अधनियम इससे पहले फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने पहले वाले वीडियो नहीं देखें तो उन वीडियों को जरूर देख लें प्लेलिस्ट में जाकर चलो वीडियो इशाट करते हैं 1909 वी का भारत परिशद अधनियम या इसी अधनियम को का जाता है मारले मिंटो शुदार क्यों का जाता है मारले थे ये उ अधनियम को मारले मिंटो शुदार भी का जाता है चलो वीडियो इसमें क्या क्या पॉइंट्स थे लिगे पहला पॉइंट्स है इस यह अधनियम अरुंडेल सम्ती की सिपारिस पर भारत लाया गया था तो किस सम्ती की सिपारिस पर लाया गया था अरुंडेल सम्ती की सिप मुश्लिम सदस्यों का चुनाव मुश्लिम मतदाता ही कर सकते थे फ्रेंड्स ये क्वेशन कही बार आज़ता है कि किस अधनियम के द्वारा मुश्लिमों के लिए प्रिथक निर्वाचन का अधिकार दिया गया तो 1909 इसवी के अधनियम के द्वारा अगला पॉइंट है इस प्रिकार इस अधनियम ने सामप्रदायक्ता को मानिता प्रिदान की अते लर्ड मिंटो को सामप्रदायक्ता का जनक कहा जाता है कई बार कुशन पूच लिया जाता है कि बारत में सामप्रदायक्ता का जनक किसे कहा जाता है तो लारड मिंटो को क्यों का जाता है क्यों कि इसने मुस्लिम और हिंदू के नाम पर भारतियों को बांटने का काम किया था और अब इस अधनियम के बाद मुस्लिम सदस्यों का चनाव सिर्फ मुस्लिम मतदाता ही कर सकते थे इसने एक बात और कही थी ये पॉइंट आप ध्यान रखना मिंटों ने कहा था कि हम भारत में नाग के दांत उगा रहे हैं अर्थात भारतियों को सामप्रदायक्ता के आदार पर या हिंदू-मुश्लिम के आदार पर बांटने का काम कर रहे हैं इसका मतलब ये है फ्रेंट्स ये कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट थे 1909 इसवी के अधनियम के इसके बाद अगला अधनियम आता है 1919 का भारत परिशद अधनियम इस अधनियम को का जाता है क्या बार तो यही क्वेश्चन आ जाता है कि 1919 इसवी के भारत पर अधनियम को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है तो मौन्टेग्यू चैम्सफोर्ड अधनियम इसका नाम क्यों है तो वही बात है फ्रेंट्स जो मौन्टेग्यू थे वो थे राज्य सच्चिव और चैम् भारत के वायस राय तो फ्रेंट्स इसमें क्या क्या पॉइंट्स है समझते हैं इसे 1922 इसमी में भारत में लागू किया गया अगला पॉइंट्स है इसके द्वारा महिलाओं को मतदान का अधिकार दिया गया फ्रेंट्स सारे पॉइंट्स आपको बुक में रेजिस्टर मे लिख लेने हैं, जिस से बाद में समझने में आसा नहीं रहे, तो पहली बार महिलाओं को मतदान देने का जो अधकार दिया गया था, वो किस अधनियम के द्वारा दिया गया था 1919 के भाराशासन अगनियम के द्वारा, अगला पोइंट से, इस केंदर में परिशद और दूसरा था केंद्रिय विधान सभा चलो इनको समझते हैं क्या थी राज़ परिशद लेकिर राज़ परिशद है इसे उच्छ सदन कहा जाता था इसमें कुल 60 सदस्य थे जिनमें से 34 निर्वाचित तथा 26 मनोनीत थे इसका कारेकाल पांच वर्स था अगला है केंद्रिय विधान सभा इसमें क्या था इसे निम्न सदन कहा जाता था इसमें 146 सदस्य थे जिनमें से 104 सदस्य निर्वाचित तथा 40 मनोनीत थे और इनका जो कारेकाल था वो तीन वर्स था अगला पॉयंट से प्रांतों में 22 शासन प्रडाली का प्रारम हुआ प्रांटों में 22 शासन प्रडाली का प्रारम हुई या किस अधनियम के द्वारा प्रारम की गई तो 1919 के भारत परिशद अधनियम के द्वारा तो ये दो पॉइंट्स डियान रखने है कि अंदर में 20 अधनात्मक बिदाय का प्रारम की गई और दूसरा पॉइंट याद रखना है आपको प्रांतों में द्वैत सासन प्रारम किया गया अभी ये प्रांतों में द्वैत सासन प्रारम किया गया है लेकिन जो अगला अधनियम पढ़ेंगे अपन 1935 का भारत सासन अधनियम तो उसमें क्या हुआ था उसमें ये प्रांतों से द्वैत सासन को समाफ्त कर दिया गया था तथा केंदर में द्वैत सासन लगा दिया गया था तो ये question थोगा confuse रहता है किस में हटाया किस में लगाया तो प्रांत यानि कि पहले तो पहले प्रांतों में लगाया है और बाद में केंदर में प्रांतों में पहले इस तरह से आप याद रख सकते हैं अगला question है प्रांतों में द्वैत सासन का जनक लियोनस कार्टियस को कहा जाता है अगला point है इस अधनियम ने सामप्रतायक्ता आधार पर सिखों ईसाईयों आंगल भारतीयों बाई यूरोकियों के लिए पिर्थक निर्वाचन प्रारम किया गया अगला point है भारत सच्चिव को अधिकार दिया गया कि वे भारत में एक महलेखा परिक्षक की नियुक्ती कर सकता है तो friends यह question एक बार SSC CGL में आया हुआ question है कि किस अधनियम के द्वारा भारत में महलेखा परिक्षक की नियुक्ती का अधिकार दिया गया तो फ्रेंट्स उननीस सो उननीस का भारत परिशद अधनियम जिसे वर्तमान में कंट्रोलर एंड ओडिटर जर्नल ओफ इंडिया कैग कहा जाता है वो इसी अधनियम के द्वारा न्युक्ति की गई थी अगला पूइट्स है इस अधनियम में भारत के लिए एक लोक सेवा आयोग के गठन की सिपारिस की गई अते 1926 एसवी में ली आयोग ली कमीशन की सिपारिस पर सिविल सेवकों की भरती के लिए केंड़िये लोक सेवा आयोग का गठन किया गया अगला point है पहली बार केंद्रिय बजट को राज्य बजट से अलग कर दिया गया अगला point है इस अधिनियम के द्वारा वायस राय की कारिकारी परिशद में छे सदस्यों में से तीन सदस्यों का भारतिय होना अनवारे किया गया तो जो कारकारी परिशद सी ये गलत लिखा हुआ पर है कारकारी परिशद में 6 सदस्यों में से 3 सदस्यों का भारती होना अनवार किया गया तो फ्रेंट्स ये सारे पॉइंट्स आप नोट कर लेना रेजिस्टर में क्योंकि कोचिंग में भी पढ़ाते हैं विलकुल लेकिन मैंने जो क्वेश्चन आते रहते हैं सिर्फ उन पॉइंटों को ही ने क्लूट किया है तो आप को कैसा लगा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें थैंक यू धन्यवाद